मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का हमारे Fitter Fighter चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को मालूम है और मुझे बताने में बहुत ही खुशी हो रही है कि भेल भोपाल का अप्रेंटिस का फाइनल रिजल्ट आ चुका है, जिसका आपने रिटन एग्ज़ाम दिया था और इसका रिजल्ट अभी आया है, अभी 9 फरवरी को, आज ही के दिन। तो आप लोग कैसे इस रिजल्ट को चेक करें, आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ, और यदि हुआ है तो आपको क्या करना है, नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है, ये सब मैं आपको बताऊंगा। अब हम चलते हैं कहाँ पर, अब पहुँच चलते हैं हम कहाँ से हमें चेक करना है। तो आप लोगों को मैं कई बार बता चुका हूँ, हमें बी एच एल की होम पेज साइट होती है, उस होम पेज साइट के कैरियर के द्वारा हमें यहाँ पहुँच जाना है, जो आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा होगा। देखिए इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पर पहुँच जाना है बी एच एल की होम पेज साइट से कैरियर से। अब आप यदि I T I वाले हैं तो आपको पहले नंबर पर क्लिक करना है, और यदि आप ग्रेजुएट डिप्लोमा वाले हैं तो नीचे वाले पर करना है। पर हम I T I वालों का बताएंगे, क्योंकि मैं एक I T I वाला हूँ इसलिए I T I वाला बता रहा हूँ। डिप्लोमा वाले भी नीचे वाले पर क्लिक करके अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, एक्नॉलेजमेंट नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के चेक करेंगे। तो मैं चेक करता हूँ अपना और आपको चेक करके दिखाता हूँ कैसे आपको चेक करना है। देखिए मैं इस पर क्लिक कर दिया हूँ। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया तो यही वही पेज खुल गया जो मैं बार बार आप लोगों को बताता रहता हूँ। हमें क्या है, लॉगिन आईडी पे जाना है। देखिए ये एक्नॉलेजमेंट नंबर आप लोगों को दिख रहा होगा, इस एक्नॉलेज नंबर पे, पे हमें अपना नंबर डालना है और इधर पे हमें डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ ऐसे स्लैश करके हमें डालना है। जिन लोगों को नहीं आ रहा है वो देख लीजिए, पर मुझे ऐसा विश्वास है कि आप सब लोगों को आ रहा होगा। तो हम इसको स्लैश करके इसमें डालेंगे डेट ऑफ अपना एक्नॉलेजमेंट नंबर। मैं अपना एक्नॉलेज नंबर डाल देता हूँ, आप लोगों को कई बार मैं बताता रहता हूँ। मेरा acknowledgement number F T Y double zero three six, ये मेरा एक्नॉलेजमेंट नंबर है। और इसके बाद मैं इसमें डालूंगा अपनी date of birth. Date of birth डालूंगा zero one oblique zero seven oblique दो हज़ार। ये मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दी। और नीचे जो बटन है ये लॉगिन वाला, इस लॉगिन वाले बटन पे हमें क्लिक कर देना है। मैं आपको लॉगिन वाला बटन दिखा देता हूँ। देखिए ये लॉगिन वाला बटन है, इस तो इस पर हम क्लिक कर देंगे और क्लिक कर देंगे तो हमारा खुल जाएगा। देखिए दोस्तों इसमें ये लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है sorry you have not you have not been selected, यानी मैं इसमें सेलेक्ट नहीं हुआ हूँ क्योंकि मैं इस पेपर को देने नहीं गया था। मैंने केवल ओनली रजिस्ट्रेशन किया था आप लोगों को समझाने के लिए, आप लोगों को बताने के लिए, पर मैं पेपर देने नहीं गया था। जो लोग पेपर देने गए थे और उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है तो कुछ इसी तरीके का लिख के आएगा जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ, जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ कुछ इस तरीके का लिख कर आएगा उनकी ए, मतलब प्रोफाइल पर जब वो लॉगिन करेंगे तो इस तरीके का लिख के आएगा। इसलिए आपको परेशान नहीं होना है। जिस लोगों के में ऐसा लिख के आ रहा है उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है और वे लोग शांत ना बैठे और कहीं अप्रेंटिस की जगह निकल रही है, मैं हमेशा बताता रहता हूँ अपने चैनल से, तो वहाँ पर वो अप्रेंटिस के लिए दूसरी जगह अप्लाई कर सकते हैं। परेशान नहीं होना, दिमाग ख़राब नहीं करना है। अब जिन बच्चों का सिलेक्शन यस हो गया है उनके में कैसा आएगा वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए जिन लोगों का सिलेक्शन हो गया उनके में कुछ इस तरीके से प्रोफाइल आएगी। मैं आपको प्रोफाइल दिखा देता हूँ। देखिए ये प्रोफाइल आएगी, ये मैं प्रोफाइल आप लोगों को दिखा देता हूँ, इस तरीके से लिख के आएगी। ये प्रोफाइल है, ये मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए ये यहाँ से दिखाऊंगा, ये इस तरीके से लिख के आएगा उस उन लोगों के में। ऐसा एक बड़ा सा पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी इस तरीके से, जैसे हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। देखिए ये पीडीएफ पूरी मैंने आपको दिखाई है, ये आप लोगों की डाउनलोड हो जाएगी जिन लोगों का सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। अब इसमें सब कुछ लिखा हुआ है, देखिए बीएचएल के बारे में लिखा हुआ है, ये सब उनका एड्रेस वगैरह लिखा हुआ है। मैं इधर से पढ़ के आप लोगों को सुना देता हूँ, थोड़ा सा मेरे को सुनाने में दिक्कत। देखिए पहली वाली लाइन से मैं पढ़ता हूँ, यहाँ से ये लिखा हुआ है, शिक्षकता अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अंतर्गत व्यवसाय शिक्षकता प्रशिक्षण के लिए चयन दो हज़ार बाईस तेईस। प्रिय महोदय, लिखित पहली लाइन पढ़ रहा हूँ मैं, लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर शिक्षा अधिनियम नाइनटीन सिक्सटी वन शिक्षु संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर के अंतर्गत आपको एक वर्ष के लिए शिक्षकता प्रशिक्षण के लिए प्रस्ताव में प्रेषित किया जा रहा है। यानी किस परीक्षा के आधार पर? लिखित परीक्षा के आधार पर। तो ये पहली लाइन मैंने पढ़ दी, अब मैं दूसरी लाइन पढ़ रहा हूँ। एक वर्ष की प्रशिक्षण अवधि के दौरान आपको कौशल विकास एवं उद्यमशीलता मंत्रालय भारत सरकार की अधिसूचना क्रमांक राजपत्र ये 25 सितंबर 2019 के अनुसार वृत्ति का दर प्रतिमाह देय होगी, यानी आपको कुछ पैसा मिलेगा प्रतिमाह। यदि आपके आपने एक वर्ष या अधिक का प्रशिक्षण अथवा कार्य अनुभव ग्रहण किया है तो शिक्षता अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अनुसार उन्नीस सौ तिहत्तर के अंदर आप शिक्षा प्रशिक्षण के लिए पात्र नहीं होंगे। यानी देखिए इस तीसरी लाइन में जो चीज़ लिखी गई है वो देखिए, ये चीज़ यदि आपने कहीं ट्रेनिंग कर ली है अप्रेंटिस तो आप इस अप्रेंटिस के हकदार नहीं होंगे, क्योंकि एक बार ही अप्रेंटिस होती है। प्रशिक्षण के दौरान आपको बीएचएल भोपाल के सभी नियम कानून का पालन करना होगा। किसी भी प्रकार के अनुशासन अनुशासनहीनता और नियमों का उल्लंघन करने की स्थिति में आपको प्रशिक्षण से बाहर कर दिया जाएगा। यदि आपने कोई भी उद्दंडता की किसी लड़ाई की तो आपको बाहर निकाल दिया जाएगा। यदि आप शिक्षा अधिनियम नाइनटीन सिक्सटी वन शिक्षु संशोधन अधिनियम नाइनटीन सेवेंटी थ्री के अधीन व्यावसायिक शिक्षु रह चुके हैं या आप आपके मामले में किसी भी कारण से शिक्षकता का अनुबंध समाप्त करना पड़ा हो तो भी अधिनियम के अधीन शिक्षकता सलाहकार के पूर्व अनुमोदन के बिना पुनः शिक्षु के रूप में आपको प्रेस पत्र नहीं दिया जाएगा। यानी कि आप कहीं ट्रेनिंग कर रहे थे और आपने कहीं लड़ाई कर ली थी, आपका आधे में ही ट्रेनिंग ख़त्म हो गई है, आपने कहीं भी आधे में ट्रेनिंग छोड़ दी है तो आप फिर भी इधर पे अप्रेंटिस नहीं कर पाओगे, ये बात कही गई है इसमें। इसके बाद हम आगे और आपको सुना देते हैं अच्छी अच्छी बातें। इसके बाद अगला है, आपको बीएचएल भोपाल के शिक्षता अनुबंध करना होगा जिसका पंजीयन R R D S D E Bhopal में I T I व्यवसाय अप्रेंटिस के लिए किया जाएगा। यानी आपको R D S D E में आपको अपना पंजीयन करना होगा। आपका प्रशिक्षण संबोधन संबंधित शिक्षा सलाहकार द्वारा शिक्षा अधिनियम नाइनटीन सिक्सटी वन उन्नीस सौ तिहत्तर के अधीन पंजीकरण होने पर ही पूर्ण माना जाएगा। यानी कि जब आपकी ज्वाइनिंग होगी, आप बी एच एल भोपाल के अंदर जाएंगे तो वहाँ पर बी एच एल भोपाल के जो आपके यानी कि जो अधिकारी होंगे वो आपका एक पंजीकरण करवाएंगे। उस पंजीकरण का नाम होगा आर डी एस डी ई, यानी जो आपको अप्रेंटिस कराती है उस पर पंजीकरण करवाएंगे। यदि आपका पंजीकरण हो जाता है तभी आपकी ज्वाइनिंग पूरी मानी जाएगी। इसका अगला है, संलग्न प्रारूप में दर्शाए गए स्वस्थता प्रमाण पत्र और शारीरिक स्वस्थता की न्यूनतम मापन की पूर्ति, यानी आपको अपना स्वास्थ्य का सर्टिफिकेट भी ले जाना पड़ेगा। मैं अभी बताऊंगा कैसे आपको स्वास्थ्य का सर्टिफिकेट बनवाना है, आपको अपना स्वास्थ्य सर्टिफिकेट। इसके बाद एक जो सर्टिफिकेट आपका बनेगा ये शासकीय चिकित्सा अधिकारी से बनेगा, नहीं गवर्नमेंट जो हॉस्पिटल में जो डॉक्टर रहता है वही बनाएगा आपको। सहायक सिविल सर्जन की श्रेणी से नीचे का ना हो, यानी कि जो सहायक सिविल सर्जन होता है उससे नीचे का नहीं होना चाहिए, अन्यथा आपका स्वास्थ्य सर्टिफिकेट काम नहीं करेगा। चिकित्सीय स्वास्थ्य परीक्षण करा के संलग्न प्रारूप में स्वास्थ्यता प्रमाण पत्र लाना अनिवार्य होगा। आपको स्वच्छता प्रमाण पत्र ले जाना है जिस तारीख को आपकी ज्वाइनिंग है, अन्यथा आपको प्रशिक्षण के लिए प्रवेश नहीं दिया जाएगा, यानी आपको ज्वाइनिंग नहीं दी जाएगी। कृपया ध्यान रखें, मैं अगला पॉइंट पढ़ने वाला हूँ, कृपया ध्यान रखें वाला। कृपया ध्यान रखें कि यह प्रस्ताव केवल एक वर्ष की प्रशिक्षण के लिए है। शिक्षा प्रशिक्षण के उपरांत बीएचएल भोपाल प्रबंधन शिक्षकों किसी प्रकार की नियुक्ति देने के लिए बाध्य नहीं होगा। यानी आप ये नहीं मत समझना कि हम परमानेंट हो गए बीएचएल में, एक साल के बाद आपको निकाल दिया जाएगा, कोई भी आप दावा नहीं कर सकते। प्रशिक्षण के लिए रिपोर्ट करते समय आपको निम्नलिखित मूल दस्तावेज एवं उनकी स्वसत्यापित प्रति एक प्रति अपने साथ लानी होगी। यानी जो आपके मेन डॉक्यूमेंट है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, वो तो ले ही जाना है, प्लस उसकी एक एक फोटो कॉपी करवाना है, उस पर अपने साइन करना है, एक एक साइन करना है और उसको आपको ले जाना है। आपके प्रशिक्षण योग्यता संबंधी मूल प्रमाण पत्र अंक सूची दसवीं बारहवीं आईटीआई जो भी आपने भरी हो, यदि आपने दसवीं तक भरी है तो दसवीं आईटीआई ले जाना आपको, और यदि आपने दसवीं बारहवीं और आईटीआई भरी है तो वो भी आपको आईटीआई की सभी सेमेस्टर की एक साथ मार्कशीट ले जाना है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। ये पूरा आप लोग पढ़ लेना बिल्कुल अच्छे से, क्योंकि बहुत ज़रूरी है, हम पढ़ रहे हैं इसको। देखिए ऑनलाइन आवेदन क्या क्या आपको ले जाना है उसमें वो आप देख लीजिए ध्यान से। ऑनलाइन आवेदन देखिए पहला नंबर मैं पढ़ रहा हूँ, पहला नंबर ऑनलाइन आवेदन पत्र पूर्णता भरने के पश्चात जो आपका एक्नॉलेजमेंट स्लिप निकली थी उसकी एक फोटोकॉपी करवा लीजिए और एक उसको खुद को ले जाइए। दूसरा मूल निवासी यदि निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र यदि आपने लगाया हो, विकलांग का ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट लगाया हो, वो भी आपको ले जाना है।
इसके बाद आपने यदि ईडब्ल्यूएस लगाया है और आपके पास ईडब्ल्यूएस नहीं है तो आपको उसमें ज्वाइनिंग नहीं दी जाएगी। और आपका जो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट होना चाहिए, तीसरे नंबर पर मैं पढ़ रहा हूँ, वो एक वर्ष से अधिक पुराना नहीं होने चाहिए। अगला पढ़ा हूँ चौथा पॉइंट, निम्नलिखित में से किसी भी एक व्यक्ति जो आपका रिश्तेदार ना हो से चरित्र प्रमाण पत्र या अंतिम बार शिक्षा प्राप्त करने संबंधी संस्था के प्राचार्य, जिला अधिकारी, उप जिला अधिकारी, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, इससे सबसे एक आपको चरित्र प्रमाण पत्र बनवाना है आपको। अब देखिए इसमें आपने मान लो आपका आखिरी संस्थान आईटीआई है तो आप आईटीआई से भी अपना चरित्र प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं बस, लेकिन आपका वो रिश्तेदार नहीं होने चाहिए। आप जिला अधिकारी से बनवा सकते हैं, उप जिला अधिकारी से बनवा सकते हैं, तहसीलदार से बनवा सकते हैं, चरित्र प्रमाण पत्र नायब तहसीलदार से बना सकते हैं, जिला दंडाधिकारी से बना, राजपत्रित अधिकारी से आप चरित्र प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। और इसके बाद संलग्न प्रारूप पत्र में पुलिस थाने से चरित्र प्रमाण पत्र, यानी आपको एक पुलिस पुलिस या थाने से भी एक चरित्र प्रमाण पत्र चाहिए। आपकी नवीनतम पासपोर्ट साइज की फ़ोटो की पाँच प्रतियाँ चाहिए आपको, यानी पाँच फ़ोटो ले जाना है साथ में। बीएचएल भोपाल के कर्मपुत्र पुत्री जो भी हैं, यदि उनके एम्प्लॉय के लड़के हैं तो उनके अपना मेडिकल टोकन, जो मेडिकल की बुक बनती है, उसकी फ़ोटोकॉपी आपको ले जाना है। कृपया नोट करें कि शैक्षणिक अथवा अन्य योग्यताओं के तथ्य किसी भी समय गलत पाए जाते हैं। यदि आपने जो जो फॉर्म में भरा था और आप जो लेके जा रहे हैं, यदि उसमें कोई भी गड़बड़ी मिली, अलग कुछ पाया जाता है, तो आपका वहीं पे ज्वाइनिंग निरस्त कर दी जाएगी। स्वच्छता कार्य ग्रहण करने के लिए आपको किसी भी प्रकार का भत्ता नहीं दिया जाएगा, यानी आप जैसे ट्रेन से जा रहे हो, बस से जा रहे हो, आप ज्वाइनिंग के लिए जा रहे हो, तो उसमें कोई किराया राय आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। प्रशिक्षण के दौरान छात्रावास की कोई व्यवस्था नहीं होगी, आपको खुद ही किराए से रहना पड़ेगा, ऐसा बीएचएल ने बोला है। आपको यदि आपको उपरांत निबंधन एवं शर्तें स्वीकार हैं तो आप भर्ती कक्ष मानव संसाधन विभाग के पांचवी मंजिल, यानी आपकी भर्ती किस मंजिल पर होना है, जो हमारी H R D H R D की बिल्डिंग होती है उसी पांचवी मंजिल पर आपको जाना है। और कब जाना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, पांचवी मंजिल पर आपको कब जाना है। देखिए आपको यदि ये शर्तें जो मैंने पढ़ी हैं स्वीकार हैं और आपकी सही हैं सब, तो आपको पांचवी मंजिल प्रशासनिक भवन में आपको जाना है बीएचएल भोपाल में चौदह दो दो हज़ार तेईस। जिनका मैंने कॉल लेटर ये दिखाया है आपको, उनका ज्वाइनिंग लेटर आपके में पंद्रह भी हो सकती है, पंद्रह फरवरी भी, सोलह फरवरी भी हो सकती है, तेरह फरवरी भी हो सकती है। प्रातः आठ बजे, प्रातः आठ बजे जिनका मैं ये दिखा रहा हूँ कॉल लेटर, ये ज्वाइनिंग लेटर, उनको बोल रहा हूँ। आप सबका ज्वाइनिंग लेटर अलग अलग होगा। और ये जगह कहाँ पड़ेगी, ये पड़ेगी गोल्डन जुबली गेट नंबर एक से आपको प्रवेश दिया जाएगा। कहाँ से प्रवेश दिया जाएगा? बीएचईएल भोपाल के जुबली गेट के गेट क्रमांक एक से। आप फिर से देख लीजिए, जुबली गेट के गेट क्रमांक एक से ही घुसने दिया जाएगा, आप किसी भी गेट से नहीं घुस सकते हैं।
यदि आप उक्त दिनांक को उपस्थित नहीं होते हैं तो आपका प्रस्ताव निरस्त किया जाता है, यानी जिसके ज्वाइनिंग लेटर में जो डेट आती है आपको उस डेट पर पहुंचना पड़ेगा, अन्यथा आपका ज्वाइनिंग निरस्त कर दी जाएगी। अब आपको ये प्रोफार्मा जो मैंने बताया, चरित्र प्रमाण पत्र और आपको स्वस्थ सर्टिफिकेट, ये कहाँ से ले जाना है, ये मैं ये मैं आपको बता देता हूँ ये कहाँ से आपको मिलेंगे। देखिए ये नीचे आपको सबसे पहले इधर पे देखिए ये दिख रहा है आपको, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है तो आपको इधर से मिल जाएगा ये प्रारूप। मैं इसको क्लिक कर देता हूँ, मैंने ये क्लिक कर दिया तो ये आपको लेटर मिल जाएगा। देखिए ये सारा कुछ आपको प्रारूप मिल जाएंगे, इसको आप पूरा पढ़ लेना। जो जो आपके प्रमाण पत्र मैंने बताए, देखिए ये सारे वही प्रमाण पत्र हैं सब, ये पूरे मैंने बताए आपको अभी उसमें, ये पूरे वही हैं। देखिए ये पूरे दिशा निर्देश वही, देखिए ये प्रमाण पत्र आप प्रिंट आउट निकलवा लेना इसको, इस पर स्वस्थ प्रमाण पत्र आपको बनवाना है। ये ये जिस भी डॉक्टर से आप बनवाओगे यहाँ पर बनवाना है। बस जो डॉक्टर की शर्तें हैं वो प्रशासनिक डॉक्टर होना चाहिए, सरकारी डॉक्टर होना चाहिए और जनरल सर्जन से नीचे का नहीं होना चाहिए। ये वाला आपको भरवाना है डॉक्टर साहब से और ये आपको स्वस्थ प्रमाण पत्र आपको अपने साथ लेके जाना है। दूसरा आपको ये पुलिस अधिकारी द्वारा चरित्र प्रमाण पत्र आपको ये बनवाना है, ठीक है ना। ये पुलिस प्राधिकारी द्वारा चरित्र प्रमाण पत्र ये वाला आपको बनवा के लेके जाना पड़ेगा, ये पुलिस अधिकारी द्वारा मिलेगा आपको, ये बनवा लीजिए प्रदत्त चरित्र प्रमाण पत्र ये। तो ये दो प्रमाण पत्र आपको अपने साथ लेके जाना है। और इसके बाद जो भी आपके डॉक्यूमेंट है उसकी ओरिजिनल कॉपी और एक एक उसकी फ़ोटो कॉपी साइन करके लेके जाना। इसके बाद देखिए आँखें, नाक, कान का ये सब दिया है कि आपको यानी कि कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ ये सब। आपका वजन कितना होना चाहिए सब लिखा हुआ है इसमें। देखिए इसके वजन ये सब लिखा गया। देखिए वजन इतने पच्चीस नौ चार किलोग्राम, ऊंचाई वन थर्टी सेवन सेंटीमीटर और ये सब होना चाहिए। आँख में किसी प्रकार के नेत्र में कोई कोई लक्षण यानी नाकों में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। आँखें सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए, तभी तो स्वास्थ्य प्रमाण पत्र बनाएगा डॉक्टर। ये कानों में दिक्कत नहीं होनी चाहिए, चमड़ी वाणी आहार नली में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, आपको पेट में कोई दिक्कत नहीं होनी। तो ये सारी बातें हैं, तो मैंने ये सब आप लोगों को बता दिया, तो आप इसकी तैयारी कर लीजिए और कोई भी दिक्कत हो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और यदि आप नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें Fitter Fighter को, और बेल आइकन भी दबाएं, क्योंकि मैं समय समय पर छोटी छोटी बातें आप लोगों को अपलोड करता रहता हूं जो आपके लिए बहुत बड़ी बातें हो सकती हैं, क्योंकि छोटी छोटी बातों में हम परेशान हो जाते हैं। और आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।